Class-10th की Exercise-1.3 का जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, क्वेश्चन में हमसे बोला गया है prove that under root five is irrational. Question में हमसे बोला गया है कि हमें प्रूव करना है कि जो अंडर रूट फाइव है वो एक IrrationalNumber है। देखिए, सबसे पहले जब भी हमें किसी नंबर को इरेशनल प्रूफ करना होता है तो हम उसको लेट कर लेते हैं, let under root five is rational, ठीक है। उसके बाद हम उसे सेकंड स्टेप में लेट करते हैं, let under root five is equal to a upon b, where, where a and b are coprimes, ठीक है। अब देखिए कोप्राइम्स क्या होते हैं। देखिए कोप्राइम्स नंबर वो दो नंबर्स होते हैं जो वन के अलावा किसी और से नहीं कटते हैं। वो दो नंबर्स जो वन के अलावा किसी और से डिवाइड नहीं होते हैं, उन दो नंबर्स को कोप्राइम्स कहा जाता है। तो यहाँ पर मैंने ए और बी को कोप्राइम्स माना है, इसका मतलब मैं यहाँ पर ये मान के चलूँगा कि ए और बी वन के अलावा किसी और से डिवाइड नहीं होते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, अब देखिए स्क्वायरिंग, स्क्वायरिंग बोथ साइड, जब यहाँ पर मैं स्क्वायरिंग करूँगा तो अंडर रूट फाइव का स्क्वायर हो जाएगा is equal to यहाँ पर ए अपॉन बी का भी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो अंडर रूट फाइव का स्क्वायर करते हैं तो फाइव आ जाएगा, यहाँ पर ए का स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर और बी का स्क्वायर करेंगे तो बी स्क्वायर आ जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो बी स्क्वायर फाइव के साथ चला जाएगा, तो five b square is equal to कितना आ जाएगा, ए स्क्वायर। यहाँ पर हम इसको इक्वेशन फर्स्ट ले लेंगे, ठीक है। अब जब हम इसको आगे लेकर के चलेंगे तो यहाँ पर बी स्क्वायर को तो आप ऐसे ही रखो, यहाँ पर ये ए स्क्वायर के अपॉन में हम फाइव लेकर के आ सकते हैं। अब देखिए एक बात आप हमेशा ध्यान रखें कि आपने थ्योरम 1.3 थ्योरम में पढ़ा हुआ है कि अगर कोई नंबर का स्क्वायर किसी प्राइम नंबर से डिवाइड हो रहा है, तो यहाँ पर ए स्क्वायर फाइव से डिवाइड हो रहा है, तो तब उस कंडीशन में अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ ए स्क्वायर को a into a upon five, तो उस कंडीशन में ए भी फाइव से डिवाइड होगा। फाइव अगर ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो वो ए को भी डिवाइड करेगा। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि यहाँ पर ए फाइव से डिवाइड हो रहा है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं a is divided by, by five, ठीक है। ए जो है फाइव से डिवाइड हो रहा है। अब हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, देखिए ये जो ए है हमारे पास, पुट करेंगे यहाँ पर, पुट ए, ये जो यहाँ पर ए था तो ए ले लिया, is equal to जो यहाँ पर फाइव है फाइव ले लिया और इसके साथ सी लगा लिया इन इक्वेशन, इन इक्वेशन फर्स्ट, यानी ए जो है वो five c, a is equal to five c put करेंगे हम किस में, इक्वेशन फर्स्ट में, ठीक है। तो अब जो है, अब यहाँ पर जब हम पुट करेंगे पहली इक्वेशन में, तो पहली इक्वेशन को लिख लेते हैं five b square is equal to a square equation first.
अब फाइव बी स्क्वायर को तो आप ऐसे ही रखो, इक्वल टू ए की जगह कितना रखना है, फाइव सी स्क्वायर। अब जब हम इसको आगे लेकर के चलेंगे तो ये फाइव बी स्क्वायर ऐसे ही हो जाएगा और ये फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और यहाँ पर ये सी स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए फाइव से ट्वेंटी फाइव फाइव टाइम कट जाएगा, तो यहाँ पर हम देखेंगे B square is equal to five C square आ चुका है। अब फाइव सी स्क्वायर मैंने इधर ले लिया और बी स्क्वायर मैंने इधर ले लिया। आपको मालूम है जब पूरी पूरी साइड चेंज करते हैं, पूरे का पूरा इधर लेके गए हैं, ये पूरे का पूरा इधर लेकर के गया मैं, तो जब पूरी पूरी साइड चेंज करते हैं तो साइन चेंज नहीं होता है। तो ये सी स्क्वायर को आप ऐसे ही रखें, ये बी स्क्वायर के अपॉन में यहाँ पर हम फाइव लेकर के चले जाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर फिर से अगेन वही कंडीशन आ गई कि जब बी स्क्वायर फाइव से कट रहा है तो तब हम ये भी तो कह सकते हैं कि b into b upon five लिखने के बाद बी भी फाइव से कट रहा है। तो अब हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि b is also divided by five, ठीक है, बी भी फाइव से कट रहा है। अब हम यहाँ पर एक लाइन लिखेंगे, देखिए here we can see that that A and B both are divided by five, दोनों के दोनों ए एंड बी दोनों के दोनों फाइव से कट रहे हैं, ठीक है, डिवाइडेड बाय फाइव। और जब ये दोनों के दोनों फाइव से कट गए, ठीक है, तो मैंने अभी क्वेश्चन की शुरुआत में ही बताया था कि अगर कोई नंबर एक के अलावा यानी वन के अलावा किसी और से भी कट जाता है तो वो को प्राइम नहीं बचते हैं, वो दो नंबर्स को प्राइम नंबर्स नहीं होते हैं फिर। तो ए और बी हमने को प्राइम माने थे, और को प्राइम मानने का मतलब यानी ए और बी वन से नहीं कटेंगे, हमने ये वाली चीज़ मानी थी। मगर हमने यहाँ पर देखा जब इसको क्वेश्चन को सॉल्व किया तो ए और बी जो है वो फाइव से भी कट गए, और जब ये कट गए तो ये हमारी बात गलत हो गई, है ना, ये को प्राइम नहीं बचे। तो इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे so A and B, A and B are not coprimes. और जब ये दोनों को प्राइम्स नहीं बचे तो हमारी जो ये बात थी जो हमने माना था वो गलत हो गया, है ना, तो यानी कि हमारी अजम्पशन गलत हो गई, इसलिए हम लिख सकते हैं our assumption, our assumption, assumption is wrong, is wrong. और जो हमारी अजम्पशन रॉन्ग है, हमने जो माना था वो गलत हो गया, तो इसका मतलब हमने ये भी तो माना था अंडर रूट फाइव एक रैशनल नंबर है, तो जब ये वाली बात गलत हो जाएगी तो रैशनल गलत होकर क्या बन जाएगा, इरेशनल, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे so under root five is irrational, irrational, ठीक है। और यही चीज़ हमें क्या करनी थी, प्रूव्ड करनी।